नमस्कार, shakahar sadabahar किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रही हूँ वो कच्चे केले से बनी हुई है और कच्चे केले से जो भी आइटम बनते हैं वो काफ़ी स्वादिष्ट तो होते ही हैं। इसके साथ में हमको प्रचुर मात्रा में आयरन और पोटेशियम भी मिलता है। तो चलिए आइए हम बनाते हैं kacche kele ke kofte। और यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए।
kofte बनाने के लिए सबसे पहले हम उबले हुए केले को अच्छे से मसल लेंगे। अब हम इसमें बेसन मिलाएंगे तीन या चार चम्मच, चावल का आटा दो या तीन चम्मच। आवश्यकता के अनुसार हम इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे और आधा नींबू का रस हम इसमें डालेंगे। नींबू के रस से जो kofte होते हैं वो अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं। इन सब सामग्री को हम अच्छे से मिलाकर एक डो तैयार कर लेंगे। और यदि हमारा डो हमको गीला लग रहा है, काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है, तो हम इसमें बेसन या चावल का आटा कुछ भी मिला सकते हैं। और इस प्रकार से हम डो में थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, कटी हुई धनिया पत्ती और किसा हुआ अदरक, ये सब डालकर हम इस डो को अच्छे से सॉफ्ट डो बना लेंगे। हमारा डो तैयार हो चुका है। अब हम दोनों हाथों को ग्रीस कर लेते हैं और इस डो से छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं। एक तरफ मैंने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है डो, उम, kofte तलने के लिए। इस प्रकार हमारे kofte बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम एक छोटी सी बॉल डाल के देख लेते हैं तेल में हमारा तेल गर्म हुआ है या नहीं। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें हमारे जो हमने kofte बनाए हैं वो हम इसमें डाल देते हैं और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। kofte तलते समय हमें जो गैस की फ्लेम है उसको मीडियम हाई रखना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर जो हमारे kofte हैं वो एकदम से अंदर बाहर से तो सिक जाएंगे पर अंदर से कच्चे रह सकते हैं और ज़्यादा धीमे होने पर वो ज़्यादा तेल पी लेंगे। अतः हमको इसको मीडियम हाई ही फ्लेम रखना है। ये हमारे kofte तल चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। देखिए कितने सॉफ्ट kofte बने हैं हमारे। अब हम gravy तैयार करते हैं। gravy के लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है, आप चाहें तो मक्खन भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें हींग डालेंगे, थोड़ा जीरा डालेंगे, थोड़ी सौंफ, थोड़ी खसखस, ये सब डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें तेज़पत्ता डालेंगे सात आठ काली मिर्च, चार पाँच लौंग, ये सब डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें टमाटर के बड़े बड़े कटे हुए पीसेस डालेंगे, कुछ काजू डालेंगे और कुछ कद्दू के बीज हम डालेंगे। कद्दू के बीज की जगह आप खरबूजे या तरबूज के बीज भी प्रयोग कर सकते हैं, पर मैं कद्दू के बीज इसलिए प्रयोग करती हूँ क्योंकि ये बहुत पौष्टिक भी होते हैं और स्वाद भी बढ़ाते हैं। अब हम इसमें पानी डालकर इसको कुछ देर के लिए पकने रख देते हैं। तो नेक्स्ट टाइम आप जब भी कद्दू लाएँ तो उसके बीज को ना फेंकें, उसको इस प्रकार से प्रयोग में ला सकते हैं। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे, स्वाद अनुसार लाल मिर्च डालेंगे, नमक डालेंगे अब हम, और चार पांच अदरक के छोटे छोटे टुकड़े डाल देंगे। ये सब डालकर हम जो हमने gravy तैयार कर रहे हैं उसको हम पकने के लिए रख देंगे। टमाटरों को उबाल आने पर हम इसको देखेंगे, चेक करेंगे। अभी हमारे टमाटर पूरी तरह पके नहीं हैं, हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। हमारे टमाटर अच्छी तरह गल जाने चाहिए। अब हमारे टमाटर पूरी तरह से पक चुके हैं। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं और अब हम इसको एक मिक्सी के जार में डाल के अच्छा फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये हमने इसका smooth पेस्ट बना लिया है और इस पेस्ट को आप चाहें तो ऐसे ही उपयोग कर सकते हैं, पर यहाँ पर मुझे काफ़ी smooth, काफ़ी सॉफ्ट इसकी gravy चाहिए थी, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर छान लिया है। एक स्ट्रेनर से इसको अच्छे से छान लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, बहुत थोड़ा सा, और उसमें इसको छान रही हूँ। और मिक्सी के जार में भी काफ़ी gravy छपी रह जाती है, तो उसको हम थोड़ा सा पानी डालकर वापस छान लेते हैं। और अब हम gravy को पकने के लिए रख देते हैं। इसको हमको ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें थोड़ी सी क्रीम डालेंगे। ये क्रीम मैंने घर के ही दूध से जो निकाली रहती उसी का प्रयोग किया है। उसको मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था, इससे काफ़ी smooth हो गई है वो। और इसको हम पकाएंगे। अब हम गरम मसाला, थोड़ी सी चीनी, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो, ये डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें उबाल लाएंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी डालकर इसको दो मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे और उबाल आने पर हमारी gravy तैयार हो जाएगी।
अब हमने जो kofte पहले से बना के रखे हुए हैं, हमारे kofte भी तैयार हैं। अब बस हमें सर्व करना है। तो हम कोफ्तों को एक प्लेट में रख देते हैं बाउल में और इसके ऊपर से हम gravy डालेंगे। कोफ्तों के ऊपर हमको अच्छे से gravy को भरपूर डालना है ताकि जो kofte हैं वो gravy को अच्छे से सोख लें और हमारे kofte अच्छे से काफ़ी सॉफ्ट हो जाएं। इस प्रकार से हमारी पूरी gravy हमने इसमें डाल दी है। अब हम इसको ऊपर से क्रीम और कोरिएंडर लीफ से डेकोरेट करके, गार्निश करके सर्व कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स लीजिए, तैयार हो गए हमारे kacche kele ke kofte, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट हैं। इसको आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए। कैसे बने मुझे ज़रूर बताइए। मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करिए। फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। धन्यवाद।